हेलो गाइस, आज से मैं एक न्यू Korean Drama स्टार्ट करने वाली हूँ जिसका नाम है Vigilante. ये सीरीज कुछ दिन पहले ही रिलीज हुआ है और इस सीरीज की मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी। ये बेसिकली एक क्राइम थ्रिलर सीरीज है। कहानी शुरू होती है और हमें एक कोर्ट रूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हम एक संगसू नाम के क्रिमिनल को देखते हैं। पता चलता है कि इस आदमी ने एक छोटे बच्चे के सामने उसकी मॉम का मर्डर कर दिया था। उसने उस लेडी को बहुत ही बेरहमी से मारा था। प्रेजेंट में हम उस लेडी के बेटे को भी देखते हैं जिसके सामने उसकी मॉम का मर्डर हो गया था। इस मर्डर को लेकर जज ये कहता है कि इस आदमी ने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया, बल्कि वो तो मेंटली बीमार है और उसने विक्टिम की फैमिली से सेटलमेंट करने की पूरी कोशिश की। पास्ट में भी इस आदमी ने बहुत सारे क्राइम किए थे। इतना बड़ा क्राइम करने के बाद भी उसे सिर्फ साढ़े तीन साल की सजा होती है। ये जजमेंट सुनकर उस छोटे बच्चे को बहुत गुस्सा आ जाता है। इस लड़के का नाम जियोंग होता है और बेसिकली ये हमारी कहानी का लीड कैरेक्टर है। इतना कुछ करने के बाद भी उस क्रिमिनल को जरा भी पछतावा नहीं हो रहा था। वो जाते वक्त जियोंग को चिढ़ा कर वहाँ से निकलता है। फ्लैशबैक सीन में हम देखते हैं उसने कितनी बेरहमी से जियोंग की मॉम का मर्डर किया था। उसने उन्हें तब तक मारा था जब तक वो मर नहीं जाती। इतने बड़े क्राइम के लिए इतनी छोटी सी सजा मिलना, कहीं ना कहीं ये बात जियोंग के मन में बैठ गई थी। यहाँ से कहानी आ जाती है बारह साल आगे, जहाँ पर हम उसी क्रिमिनल संगसू को देखते हैं जो जेल से छूट चुका था। वो एकदम से एक बस के ड्राइवर को बेरहमी से मारने लग जाता है। पता चलता है कि संगसू ने पहले भी बहुत सारे क्राइम किए थे। वो उस ड्राइवर से कहता है, तुमने मेरी पुलिस में कंप्लेन की, इस वजह से मुझे पुलिस स्टेशन जाना पड़ा। तुम्हें पता है मेरा कितना टाइम वेस्ट हुआ? बस इतनी सी बात के लिए वो उसे इतनी बेरहमी से मार रहा था। साथ ही में वो वहाँ का कैमरा भी तोड़ देता है और वहाँ पर जितने भी लोग थे उनको डरा कर वहाँ से निकलता है। वहीं पर बाहर हम एक हुडी पहने हुए लड़के को देखते हैं। वो लड़का संगसू का पीछा करने लग जाता है। संगसू उससे पूछता है कि तुम हो कौन और तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? तो वो लड़का कहता है, तुम्हारा नाम संगसू है और अब तक तुम 18 क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रह चुके हो। तुम तो ऐसे आराम से घूम रहे हो जैसे तुमने कुछ किया ही नहीं हो। तो संगसू कहता है, मैं इतनी आराम से इसीलिए घूम रहा हूँ क्योंकि लॉ ने मेरे लिए यही डिसाइड किया है। इतना बोलकर वो उस आदमी को मारने के लिए आता है, लेकिन वो हुडी वाला लड़का बहुत स्ट्रांग था। वो बड़े ही आसानी से उसको पटक देता है। वो संगसू से कहता है, तुम इतने आराम से नहीं घूम सकते हो, तुम्हारी वजह से उसकी फैमिली बर्बाद हो गई। ये आखिर किस टाइप का लॉ हुआ? संगसू अपने आप को बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन इस लड़के की फाइटिंग स्किल्स कमाल की थी। वो उसे तब तक मारता है जब तक वो मर नहीं जाता। फिर हमें बताया जाता है कि ये वही लड़का जियोंग था जिसको हमने सीरीज के शुरुआत में देखा था और ये हमारी कहानी का लीड कैरेक्टर है। फिर हमें पुलिस एकेडमी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वहाँ का प्रोफेसर सारे ऑफिसर्स को लेक्चर दे रहा था। वहीं पर हम जियोंग को भी देखते हैं जो एक्चुअली में पुलिस बनने की ट्रेनिंग ले रहा था। वो जूडो कराटे में भी बहुत अच्छा था, इसी वजह से उसकी फाइटिंग स्किल्स कमाल की थी। घर जाते वक्त जियोंग के फ्रेंड्स कहते हैं, तुम्हें वीकेंड्स पर हमारे साथ क्लबिंग चलना चाहिए। तो जियोंग कहता है, तुम्हें पता है ना मैं वीकेंड्स पर बिजी रहता हूँ। तो उसके फ्रेंड्स पूछते हैं, तुम वीकेंड्स पर ऐसा क्या करते हो? तो जियोंग कहता है, मैं पूरे टाइम सोता रहता हूँ। फिर अगले सीन में हम एक लेडी को देखते हैं, जो सामान उठाने का काम करती थी। जाते वक्त रास्ते में उसका सारा सामान गिरने लग जाता है तो जियोंग आकर उस लेडी की हेल्प करता है। पहले भी जियोंग उस लेडी की बहुत बार हेल्प कर चुका था और हर time as a thank you वो जियोंग को टॉफी देती थी। फिर अगले सीन में जब वो घर पहुँचता है तो टीवी पर किसी किम नाम के क्रिमिनल की न्यूज़ आ रही थी। बताया जाता है किम ने रैंडमली किसी स्ट्रेंजर पर अटैक किया और उसका अरेस्ट वारंट भी रिजेक्ट कर दिया गया है। साथ ही में एक लेडी बताती है किम उसके घर में घुस गया था और वहाँ पर आकर उसने बहुत ही गंदी हरकतें की और जो इंसान उसको रोकने की कोशिश कर रहा था, उसने उसके ऊपर भी अटैक कर दिया। उसने उस आदमी को इतना मारा कि उसे रिकवर होने में छह महीने लग जाएँगे। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी पुलिस ने उसका अरेस्ट वारंट कैंसिल कर दिया। इन सब चीज़ों की वजह से लोगों को बहुत गुस्सा आ रहा है, क्योंकि इतना बड़ा क्राइम करने के बाद भी किसी को अरेस्ट नहीं किया जा रहा है। तो फिर ये लॉ किस बात का है? अब जियोंग इस केस के बारे में पूरा रिसर्च करता है और डिसाइड कर लेता है कि उसे इस आदमी को सजा देनी होगी। वहीं दूसरी तरफ़ हम उन दोनों आदमी को देखते हैं, जो मिलकर एक लेडी को परेशान कर रहे थे। ये दोनों वही थे जिनके बारे में जियोंग रिसर्च कर रहा था। उसी टाइम पर जियोंग वहाँ पर पहुँच जाता है। वो मन में कहता है, लॉ ने इन दोनों को इनके किए की सजा नहीं दी है। यही सब सोचकर वो उन दोनों को बहुत मारता है। वो लेडी देख नहीं पाती कि उन दोनों को कौन मार रहा है, लेकिन वो समझ जाती है किसी मसीहा ने उसकी मदद की है। फिर अगले सीन में जियोंग किसी डॉक्टर के ऊपर रिसर्च कर रहा था। एक ऐसा डॉक्टर जो अपने पेशेंट्स के साथ बहुत ही गंदी हरकतें करता है। वो उन्हें बेहोश करके उन्हें सेक्सुअली असॉल्ट करता है और साथ ही में उनका वीडियो भी रिकॉर्ड कर लेता है। और इतना कुछ करने के बाद भी उसे सिर्फ़ छह महीने की सजा हुई। यहाँ तक कि उसका डॉक्टर वाला लाइसेंस तक कैंसिल नहीं हुआ और वो अभी भी ऐसी गंदी हरकतें कंटिन्यू कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ़ हम उसी डॉक्टर को देखते हैं जो अपने किसी पेशेंट के साथ वही सब करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ठीक उसी टाइम पर जियोंग वहाँ पर पहुँच जाता है और बेहोशी वाला इंजेक्शन उसे ही लगा देता है और फिर वो उसे बहुत ही बुरी तरीके से मारता है। वो उससे कहता है, तुम एक डॉक्टर हो ना, एक काम करो, अपना ये जॉब छोड़ दो और कोई दूसरा जॉब पकड़ लो। और इतना बोलकर वो उसका हाथ तोड़ देता है ताकि आगे से वो कोई सर्जरी ही ना कर पाए। और वहाँ पर जो कैमरा लगा हुआ था, उस कैमरे को भी तोड़ देता है। अगले सीन में हम किसी मिस चोई नाम की लेडी को देखते हैं, जो बेसिकली एक news reporter थी। वो एक ब्रॉडकास्टिंग कंपनी में आती है और वहाँ के मैनेजर को बताती है, मैंने इस केस पर बहुत रिसर्च किया है। वो एक्चुअली में जियोंग के बारे में ही बात कर रही थी, जो हर वीकेंड पर निकल कर लोगों की मदद करता है। मिस चोई कहती है, तुम्हें पता है इन सारे केसेस में कॉमन क्या है? सारे क्रिमिनल्स को बहुत ही कम सजा दी गई। इन सब केसेस से ये बात क्लियर है कि लॉ किसी भी सिटीजन को ठीक से प्रोटेक्ट नहीं कर रहा है और इसी वजह से ये आदमी सबको सजा दे रहा है, जो सजा उनको नहीं मिली। और पब्लिक रिएक्शन से हमें ये पता चल रहा है कि सबको एक डार्क हीरो चाहिए जो उनका मसीहा बने। तो वो मैनेजर पूछता है, तुम्हारी स्टोरी का टाइटल क्या होगा? तो मिस चोई कहती है, मेरी स्टोरी का टाइटल होगा Vigilante. फिर हमें पुलिस एकेडमी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर टीवी पर न्यूज़ आ रही थी। रिपोर्टर उसी आदमी का इंटरव्यू ले रहा था, जिसको पिछले रात जियोंग ने बुरी तरीके से मारा था। वो क्रिमिनल कहता है, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, लेकिन फिर भी उसने मुझे बहुत मारा। वो बार बार एक ही बात बोल रहा था कि मुझे मेरी सजा मिलनी चाहिए। वो कहता है, पुलिस लोग क्या कर रहे हैं, जब खुलेआम ये लोगों को बुली कर रहा है। और साथ ही में उस लेडी का भी इंटरव्यू दिखाया जाता है, जिसको जियोंग ने उन गुंडों से बचाया था। वो लेडी कहती है, जिसने भी मुझे बचाया है, आज मैं उसी की वजह से ज़िंदा हूँ, इसीलिए मैं उसे thank you बोलना चाहती हूँ। अगर उसने आकर उन लोगों को नहीं मारा होता तो शायद उसकी पूरी फैमिली खत्म हो जाती। अब सारा न्यूज़ आर्टिकल देखकर जियोंग को बहुत ही अच्छा फील हो रहा था, क्योंकि पूरी दुनिया उसे Vigilante बोल रही थी, क्योंकि वो लोगों का मसीहा था, वो सबकी जान बचा रहा था। फिर हमें ब्रॉडकास्टिंग कंपनी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सारे एम्प्लॉयज़ बोलते हैं, जो आर्टिकल मिस चोई ने पब्लिश किया था वो हिट हो चुका है, वो लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। मिस चोई बताती है, जो भी इंसिडेंट हो रहे हैं वो सिर्फ़ वीकेंड्स पर होते हैं और उसे पूरा भरोसा है कि इस हफ़्ते भी ज़रूर कुछ होगा। फिर हमें पुलिस एकेडमी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर प्रोफेसर जियोंग को एक काम देता है। वो उससे कहता है, मैंने पुलिस एजेंसी के सारे केस फाइल्स सर्वर पर अपलोड कर दिए हैं, तुम उन्हें कैटेगराइज कर देना। अब जियोंग को एक बहाना मिल गया था, वहाँ पर जितने भी केस फाइल्स थे वो सारा फाइल्स वो पढ़ सकता था। एक केस फ़ाइल पढ़ के उसे किसी आदमी के बारे में पता चलता है जिसकी एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। वहीं दूसरी तरफ़ हम उसी लेडी को देखते हैं जिसका हस्बैंड एक्सीडेंट में मर चुका था और साथ ही में वहाँ पर वही आदमी था जिसने वो एक्सीडेंट किया था। वो अपने घुटनों पर बैठकर उस लेडी से माफ़ी माँगता है। वो कहता है, मैं जानता हूँ मेरी वजह से तुम्हारे हस्बैंड की जान गई है, लेकिन मैं इसके लिए बहुत शर्मिंदा हूँ। वहीं पर हम जियोंग को भी देखते हैं। वो एक्चुअली में इस आदमी को मारने के लिए आया था, लेकिन वो देखता है इस आदमी को अपने किए पर बहुत पछतावा है और वो इसके लिए माफ़ी भी मांग रहा है, इसीलिए वो उसको कुछ भी नहीं करता। फिर हमें ब्रॉडकास्टिंग कंपनी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर मैनेजर मिस चोई से कहता है, तुमने तो कहा था कि इस हफ़्ते कोई नया केस आएगा, लेकिन काफ़ी दिनों से कुछ हुआ ही नहीं है। तो मिस चोई कहती है, अगर कोई केस नहीं आया है तो हम एक काम करते हैं, हम खुद ही उसे केस दे देते हैं। सियून वाले केस में जो क्रिमिनल इन्वॉल्व था हम उसे सबके सामने एक्सपोज कर देते हैं। अगर हमने उस क्रिमिनल को एक्सपोज कर दिया तो ये Vigilante जो भी है वो ज़रूर उसको मारने के लिए आएगा। अब ये सियून के केस वाले क्रिमिनल के बारे में ब्रॉडकास्ट कर दिया जाता है। बताया जाता है कि इस आदमी ने अपने एक स्टूडेंट के साथ बहुत ही गंदा क्राइम किया था और इतना कुछ करने के बाद भी उसे सिर्फ़ सात साल की सजा हुई और रिसेंटली वो जेल से छूट कर आजाद घूम रहा है। ब्रॉडकास्टिंग वाले उस आदमी का नाम रिवील कर देते हैं और इस तरफ़ से जियोंग भी वही न्यूज़ देख रहा था। फिर अगले सीन में बहुत सारे मीडिया के लोग उसी आदमी के घर के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे थे, जिसने सियून के साथ वो क्राइम किया था। वहीं पर हम मिस चोई और मैनेजर को भी देखते हैं, जो वेट कर रहे थे कि कब Vigilante सबके सामने आएगा। दूसरी तरफ़ हम जियोंग को देखते हैं, जो ऑफ़िस में घुसकर वहाँ के डेटाबेस में सियून की केस फ़ाइल पढ़ रहा था। उसी टाइम पर प्रोफेसर वहाँ पर पहुँच जाता है। वो उसे कहता है कि इतना लेट तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो जियोंग बहाना मार देता है। वो कहता है, आपने जो मुझे काम दिया था, वो काम अभी तक कंप्लीट हुआ नहीं। फिर अगले सीन में हमें वही बिल्डिंग दिखाया जाता है, जहाँ पर बहुत सारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे। काफ़ी टाइम बीत जाता है और मिस चोई अभी भी वहीं पर वेट कर रही थी। उसी टाइम पर वो क्रिमिनल देखता है सारे लोग वहाँ से जा चुके हैं, इसीलिए वो वहाँ से बाहर निकल जाता है और मिस चोई भी उसका पीछा करती है। काफ़ी दूर जाने के बाद अचानक से वो कहीं गायब हो जाता है। अगले सीन में हम दो ऑफिसर्स को देखते हैं, जो उसी क्रिमिनल यूंग के घर आए हुए थे। उन्हें वहाँ पर उसका एक फेक पासपोर्ट मिलता है। तभी एक ऑफिसर बताता है, हमने जो सिग्नल वाला एंकलेट योंग के पैर पर लगाया था, वो एंकलेट किसी ने निकाल दिया है, इसीलिए हम यूंग को ट्रैक नहीं कर सकते। पता चलता है कि वो क्रिमिनल यहाँ से भाग चुका था और सब लोग उसको ढूंढ रहे थे। फिर हमें पोर्ट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सारे लोग उसी आदमी यूंग को ढूंढ रहे थे। उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो यहीं से भागने वाला है, लेकिन इस काम के लिए उन्हें और भी ऑफिसर्स की ज़रूरत थी, इसीलिए वो लोग कॉल करके एक ऑफिसर को बुलाते हैं। पता चलता है कि ये दोनों ऑफिसर उसी लड़की सियून के घर के बाहर थे, जिस लड़की के साथ उस क्रिमिनल ने वो सारे क्राइम किए थे। वो जैसे ही वहाँ से बाहर निकलता है, तभी उसे एक हेलमेट पहना हुआ आदमी मिलता है। उसे उस आदमी पर शक होता है, इसीलिए वो उसे हेलमेट निकालने के लिए बोलता है। वो अपनी थोड़ी सी शक्ल दिखा देता है, लेकिन उस ऑफिसर को कुछ भी और नहीं लगता। दूसरी तरफ़ हम मिस चोई को देखते हैं, जो उसी क्रिमिनल यूंग के बारे में रिसर्च कर रही थी। मैप देखकर वो समझ जाती है कि वो क्रिमिनल यहाँ से भागने की कोशिश नहीं कर रहा है, बल्कि वो तो उसी लड़की सियून के घर जा रहा है उसे मारने के लिए। इस तरफ़ वो हेलमेट वाला आदमी अंदर घुस जाता है। पता चलता है कि उसके बॉक्स में नाइफ रखा हुआ था। वो एकदम से उस ऑफिसर पर अटैक कर देता है। वो उसे रोकने की काफ़ी कोशिश कर रहा था, लेकिन वो आदमी उसको स्टैब कर देता है। वो जैसे ही उसका हेलमेट हटाता है तो पता चलता है ये आदमी तो वही क्रिमिनल था जिसको सब लोग ढूंढ रहे थे। वो उस ऑफिसर के ऊपर एसिड फेंक देता है। सियून जैसे ही बाहर आती है तो यूंग उसको पकड़ लेता है, लेकिन जैसे तैसे करके वहाँ का वो ऑफिसर सियून को भागने के लिए बोलता है। वो भागने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन यूंग उसको पकड़कर ऊपर से नीचे पटक देता है। वो सियून से कहता है, तुम्हारी वजह से सब कुछ बर्बाद हो गया, मैंने तुम्हें पहले ही मार देना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, अब मैं तुम्हारा मर्डर करूँगा और उसके बाद मैं आराम से जेल में रहूँगा। इसके पहले कि वो उसे मारता, तभी वहाँ पर जियोंग पहुँच जाता है और उसे सीढ़ियों से नीचे फेंक देता है। वो उसे कहता है, तुम्हें अपनी आगे की लाइफ आराम से नहीं जीनी चाहिए, बल्कि तुम्हें पछतावा होना चाहिए। जो कुछ भी तुमने किया उस चीज के लिए। वो आदमी जियोंग के ऊपर एसिड फेंकने की कोशिश करता है, लेकिन जियोंग उस आदमी का एक हाथ ही तोड़ देता है। वो उसे इतना मारता है कि उसकी हालत पूरी खराब हो चुकी थी। वो उससे भीख मांगता है और कहता है, प्लीज मुझे मत मारो। तो जियोंग बोलता है, अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो एक अपॉलोजी लेटर लिखो, तुमने जो भी किया है उसके लिए माफी मांगो। तो इस बात के लिए क्रिमिनल मान जाता है। उसी टाइम पर हम मिस चोई को देखते हैं जो सियोन के घर की तरफ जा रही थी। तभी जियोंग उसके कार के सामने आ जाता है, लेकिन वो उसको नहीं पहचानती है और जिस विजिलेंट को वो पकड़ने के लिए आई थी वो उसकी आंखों के सामने से निकल चुका था। वो जैसे ही बिल्डिंग के अंदर पहुंचती है तो वो समझ जाती है कि विजिलेंट यहाँ पर आया था और वो अपना काम करके निकल चुका है। वहीं दूसरी तरफ हम जियोंग को देखते हैं जो आराम से म्यूजिक सुनते हुए वहाँ से निकल जाता है। वो कहता है, हमारे लॉ के अंदर बहुत सारे वॉइड्स और लूप होल्स हैं। हमारा लॉ बुरे लोगों के साथ बहुत ही लीनियंट रहता है, जो मरना डिजर्व नहीं करते उनके साथ बहुत ही गलत हो जाता है। इस तरफ हम देखते हैं उस क्रिमिनल को जियोंग ने इतनी बुरी तरीके से मारा था कि वो मर चुका था और उसने अपने खून से दीवार पर ये लिखा था कि उसने सियोन के साथ जो भी किया है उसके लिए वो माफी मांग रहा है। जियोंग कहता है, हमारे लॉ में जितने भी वॉइड्स और लूप होल्स हैं वो सारा कुछ मैं भरूंगा और यही जस्टिस है। इसी सीन के साथ एपिसोड वन यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.